नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज कई हफ्तों बाद मैं आप सभी से मुखातिब हो रहा हूँ। कुछ कारणवश मैं लेक्चर्स नहीं बना पाया था, लेकिन अब से लेक्चर्स रेगुलरली आएंगे। तो चलिए आज शुरुआत करते हैं हम एक नए national park की जानकारी के साथ। असम का छठा और भारत का संभवतः हंड्रेड एंड फिफ्थ national park बनने जा रहा है raimona national park. मैं संभवतः इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी तक 104 नोटिफाइड national parks हैं और कुछ महीने पहले मैंने दिहिंग पटकाई पर भी एक इसी तरह का लेक्चर बनाया था, लेकिन वो अभी तक नोटिफाई नहीं हुआ है। तो अगर दिहिंग पटकाई पहले नोटिफाई होगा तो वो होगा हंड्रेड एंड फिफ्थ, अगर रेमोना पहले हो जाता है तो ये एक सौ पांचवा नया national park बन जाएगा देश का। अभी हमारे लिए इस लेक्चर में क्या इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ पर कौन सी स्पीशीज़ हैं, इसकी लोकेशन क्या है, तो इन्हीं सब बातों के बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे इस लेक्चर में। अगर आपने अभी तक StudyIQ Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ हैंडल पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और इसी नाम से आपको मेरा टेलीग्राम चैनल भी मिलेगा, जहां पर आप मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और लेक्चर्स की अपडेट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। UPSC Civil Services Examination की तैयारी के लिए StudyIQ एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है जो प्री प्लस मेंस की कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज आपको करवाएगा। ये कोर्स आप मोबाइल ऐप पर भी अवेल कर सकते हैं और अब साथ ही साथ इसका वेब वर्जन भी आ चुका है, तो आप इसे कंप्यूटर, लैपटॉप पर बड़ी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी या तो ऐप डाउनलोड करें या फिर study I Q dot com website visit कर सकते हैं। आज से लगभग एक हफ्ते पहले 29 नवंबर 2020 को असम के वन मंत्री परिमल शुक्ला वैद्य ने ये जानकारी साझा करी और एक मैप रिलीज किया कि असम का छठा national park होगा raimona national park. ये raimona national park के लिए जो कार्रवाई है, जो कागजी कार्रवाई होती है, उसको नोटिफाई करना पड़ता है, वो सब शुरू हो चुका है, लेकिन अभी तक ये नोटिफाई हुआ नहीं है। मैंने आपको पहले भी बताया था लेक्चर की शुरुआत में कि दिहिंग पटकाई भी एक national park बनने जा रहा है, तो दोनों में से जो भी पहले नोटिफाई हो जाएगा वो भारत का सबसे नया national park होगा, लेकिन दोनों इस वक्त असम में ही प्रपोज्ड हैं। आइए मैप में देखते हैं कि ये नया national park कहाँ पर स्थित होगा। तो अगर हम असम में जूम इन करें तो असम का जो पश्चिमी हिस्सा है, वेस्टर्न असम, जो वेस्ट बंगाल की बाउंड्री है, ये वेस्ट बंगाल असम की बाउंड्री है, इसी के पास में जो ये लाइटली शेडेड एरिया आपको नजर आ रहा है, ये kokrajhar डिस्ट्रिक्ट है असम का, यहाँ पर स्थित होगा raimona national park. अब इसके आसपास बहुत सारे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट है manas national park, जो कि अब एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है, एक टाइगर रिजर्व भी है। उसके अलावा यहाँ वेस्ट बंगाल में बक्सा टाइगर रिजर्व स्थित है। तो आप देख सकते हैं कि बक्सा से लेकर मानस तक ये एक कंटिन्यूअस कॉरिडोर है, एक कंटिन्यूअस कॉरिडोर है वाइल्ड लाइफ एरिया का, लेकिन ये पूरा एरिया प्रोटेक्टेड नहीं है। अगर हम भूटान में देखें, ये जो पहाड़ी क्षेत्र है ये पूरा आपको भूटान है, ये इंटरनेशनल बाउंड्री है भारत और भूटान की। तो यहाँ पर स्थित है भूटान का रॉयल manas national park. एक manas national park भारत में भी है और उससे जस्ट उत्तर में ये भूटान में भी रॉयल manas national park है। उसके अलावा जिग्मे सिंगे वांगचुक national park ये भी भूटान में स्थित है और फिबसू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये भी स्थित है भूटान में। तो ये तीन प्रोटेक्टेड एरियाज है भूटान में। और भारत में अगर आप देखें तो यहाँ पर है मानस, यहाँ पर है बक्सा टाइगर रिजर्व और, और मानस और बक्सा के बीच में जो ये वाला पूरा एरिया है ये इस वक्त चिरांग Ripu Reserve Forest है, ये एक एलिफेंट रिजर्व भी है। तो इस वक्त चिरांग और रिपू में से रिपू जो रिजर्व फॉरेस्ट है उसको national park का दर्जा अब दिया जाएगा। ऑलरेडी ये एक प्रोटेक्टेड एरिया है लेकिन इसको national park का दर्जा दिया जाएगा जिससे इसका स्टेटस थोड़ा बढ़ जाएगा। भारत में इस वक्त 104 national park हैं जो नोटिफाइड हैं। ये भारत का 1.23% ज्योग्राफिकल एरिया कवर करते हैं according to the national wild life database of 2019 और टोटल एरिया है 40,500 स्क्वायर किलोमीटर। इसमें अगर आप वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और अन्य रिजर्व एरियाज भी, प्रोटेक्टेड एरियाज भी जोड़ लेते हैं तो भारत का लगभग पाँच प्रतिशत, five point zero two percent something area है किसी ना किसी रूप से वो प्रोटेक्टेड एरिया है, ऑलमोस्ट 5% भारत का। और अगर हम असम राज्य की बात करें तो यहाँ पर 5 national park ऑलरेडी हैं, डिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी और ओरांग, जिसका नाम अब है राजीव गांधी ओरांग national park. अगर आप असम में दूसरे रिजर्व्स की बात करें तो 3 टाइगर रिजर्व हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए, मानस, नामेरी और काजीरंगा। बायोस्फीयर रिजर्व 2 हैं, डिब्रू साइखोवा और मानस। वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा काजीरंगा और मानस को मिला हुआ है और रामसर साइट है दीपोर बिल। तो ये एरियाज कंजर्वेशन एरियाज इंपॉर्टेंट हैं। अब देखो बेसिक national park नहीं पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, अगर पूछे जाएंगे तो इन्हीं में से कुछ पूछे जाने की संभावना ज़्यादा रहती है, स्पेशली रामसर साइट्स। अगर आप इस मैप में देखेंगे तो आप थोड़ा सा बेहतर अप्रिशिएट कर पाएंगे जो चीज़ मैं आपको पहले मैप में दिखाने की कोशिश कर रहा था। तो यहाँ पर ये जो पिंक कलर का एरिया है, this is Manas national park, और ये जो पूरा एरिया आपको नजर आ रहा है भूटान की बाउंड्री से लगता हुआ जो वेस्टर्न असम का नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट है, ये पूरा एक प्रोटेक्टेड एरिया है, रिजर्व फॉरेस्ट है, which is mostly Chirang Ripu reserve forest. और इसी में से कुछ हिस्सा जो रिपू फॉरेस्ट रिजर्व है वो अब कन्वर्ट करा जाएगा एक national park में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वेस्ट बंगाल की बाउंड्री है, यहाँ पर बक्सा टाइगर रिजर्व था, यहाँ पर मानस है। तो अब अगर यहाँ पर भी एक national park आ जाएगा तो एक कंटिग्यूअस कॉरिडोर बनता है। और यहाँ पर भूटान में भी 3 प्रोटेक्टेड एरियाज हमने देखे थे, कौन-कौन से, royal Manas, Jigme Singye national park और यहाँ पर फिप्सू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो 6 बड़े प्रोटेक्टेड एरियाज को ये पूरा लिंक कर देगा अगर नया national park बन जाता है रेमोना, और इससे काफ़ी फायदा होगा।
तो ये जो raimona national park है ये 422 स्क्वायर किलोमीटर का होगा। Ripu Reserve Forest में ये बनाया जाएगा और यहाँ पर काफ़ी अच्छी बायोडाइवर्स फ्लोरा और फौना देखी जाती है। अगर इस फॉरेस्ट को हम क्लासीफाई करें तो यहाँ पर 11 अलग-अलग तरह के फॉरेस्ट टाइप और सब टाइप देखने को मिलते हैं। Raimona National Park जिस एरिया में बनाया जाएगा उस जंगल को बोडोलैंड इंसर्जेंसी के दौरान काफ़ी नुकसान हुआ था, खास करके 80 और 90 के दशक में, क्योंकि ये बोडोलैंड के एरिया में आता है। ये जो चार असम के डिस्ट्रिक्ट्स हैं ब्रह्मपुत्र के नॉर्दर्न साइड पर, कोकराझार, चिरांग, बक्सा, उदलगुरी, ये चार डिस्ट्रिक्ट्स बोडोलैंड का हिस्सा हैं। 2003 में समझौता हो गया था, लेकिन उसके पहले जो इंसर्जेंसी चल रही थी, बोडोलैंड अलग देश बनाने की जो मांग थी, उसके तहत यहाँ पर बहुत हिंसा हुई थी, इंसर्जेंसी हुई थी। और क्योंकि ये भूटान से लगती हुई इंटरनेशनल बाउंड्री है और यहीं पर ये जंगल का एरिया है, तो इसको जो उस वक्त इंसर्जेंट्स थे वो इस्तेमाल करते थे जंगल को एस्केप करने के लिए। जब भी कोई आर्मी की कार्रवाई होती थी तो यहाँ से वो भूटान की तरफ भाग जाते थे और कई बार जंगलों को काटा भी गया क्योंकि वहाँ पर कंजर्वेशन स्टेटस पेपर पर था लेकिन ऑन ग्राउंड कंजर्व कंजर्वेशन हो नहीं पाया था बिकॉज ऑफ द इंसर्जेंसी. तो इसीलिए वहाँ पर जंगल को, वाइल्ड लाइफ को और हैबिटाट को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। जो जंगल में हैबिटाट होता है जब वो फ्रेगमेंट हो जाता है तो उसे बहुत नुकसान होता है। आई होप आपको ये बात पहले से पता होगी, आपने एनवायरनमेंट में ये सब बातें पढ़ रखी होगी। तो आप देखिए ऑलमोस्ट 30% रिजर्व फॉरेस्ट का जो एरिया है उसको लोगों ने एनक्रोच कर लिया या फिर उसे साफ कर दिया। ऑलमोस्ट 1/3 फॉरेस्ट एरिया गायब हो गया इस इंसर्जेंसी के दौरान। तो इंसर्जेंसी में बहुत बड़ा नुकसान हुआ वाइल्ड लाइफ का। तो अब उसको भी सुधार करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए ये National Park का स्टेटस काफ़ी हेल्प करेगा। और ये जो कंजर्वेशन स्टेटस इसका अपग्रेड होगा इस Ripu Reserve Forest का, तो इससे देखो क्या फायदा होगा। ऑलरेडी ये मानस टाइगर रिजर्व के बफर जोन में आता है, ठीक है, रिपु और चिरंग दोनों ही बफर जोन में आते हैं। तो अब मानस, बक्सा, पिप्सू, जिग्मे सिंगे, वांगचुक, इन सबके बीच में एक लिंक आ जाएगा। मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि ये वाला एरिया जो है, अगर ये National Park बना दिया जाता है तो मानस, बक्सा, पिप्सू, जिग्मे सिंगे, वांगचुक और रॉयल manas national park, इन सभी एरियाज को अगर आप एक साथ जोड़ दें तो लगभग 2400 स्क्वायर किलोमीटर का एक बहुत बड़ा कंटीग्यूअस जोन बन जाता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्टेड एरिया का। और ये एक ट्रांस बाउंड्री कंजर्वेशन लैंडस्केप है। दो राज्य भारत के और दो देश भूटान और भारत, इन सब के अंदर मिलकर एक वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एरिया बनेगा और इससे यहाँ की जो एंडेमिक स्पीशीज हैं उनके कंजर्वेशन को काफ़ी मदद मिलेगी। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट स्पीशीज है गोल्डन लंगूर, ट्रैकीपिथेकस जी इसे कहते हैं, और एलिफेंट, और बंगाल टाइगर भी है, रॉयल बंगाल टाइगर भी है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर गोल्डन लंगूर है, जिसके लिए ये एरिया फेमस है, क्योंकि गोल्डन लंगूर और कहीं नहीं पाए जाते हैं, एटलीस्ट भारत में यही एरिया है। त्रिपुरा में कुछ छोटी मोटी इनकी पॉपुलेशंस हैं, बट वो इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है कि उन्हें लंबे समय तक कंजर्व करके रखा जा सके। तो असम का जो ये एरिया है ये गोल्डन लंगूर के लिए, जिसका नाम क्या है, ट्रैकीपिथेकस जीई या फिर जीज गोल्डन लंगूर भी इसे कहते हैं। जी एक कंजर्वेशन साइंटिस्ट थे जिनके कारण इस स्पीशीज़ का नाम पड़ा है।
ये जो येलो और रेड में आपको एरिया नजर आ रहा है, ये स्पीशीज अब केवल इस एरिया में पाई जाती है, यानी कि भूटान के इन प्रोटेक्टेड एरियाज में और असम के इस प्रोटेक्टेड एरिया में। और आईयूसीएन के अनुसार ये एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है। एलिफेंट भी आप जानते हैं, एलिफेंट कंजर्वेशन के लिए भी भारत में काफ़ी कुछ किया जा रहा है और चिरांग रिपू ऑलरेडी एक एलिफेंट रिजर्व के रूप में घोषित किया जा चुका था, तो यहाँ पर एलिफेंट की भी इंपॉर्टेंस है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट स्पीशीज आपको जो याद रखनी है वो है गोल्डन लंगूर। अब National Park बनाने की इंपॉर्टेंस एक और ये है कि National Park में कोई ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती है। जो National Park से नीचे के कंजर्वेशन एरियाज होते हैं, जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई या फिर रिजर्व फॉरेस्ट हो गया, वहाँ पर इंसानी गतिविधियाँ अलाउड होती हैं। लेकिन National Park में बिना सरकार की अनुमति के, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन की अनुमति के कोई भी इंसानी गतिविधि अलाउड नहीं होती है, इसलिए वहाँ पर टोटल प्रोटेक्शन मिल जाता है। और सबसे बड़ा बूस्ट मिलेगा वहाँ के टूरिज्म को। अभी वहाँ पर टूरिज्म ना के बराबर है, आप शायद ही आप लोग सुनते होंगे कि कोई इस एरिया में जा टूरिस्ट जाते हैं। ज़्यादातर टूरिस्ट असम जाते हैं तो वो काजीरंगा या फिर जो manas national parks हैं उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। लेकिन मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि कभी अगर आप असम जाएँ तो एक ही National Park पर मत जाइए। देखिए काजीरंगा में जब पूरे देश के टूरिस्ट पहुंचते हैं तो वहाँ पर अपने आप में कई तरह के प्रेशर बढ़ जाते हैं, इकोलॉजिकल प्रेशर्स होता है टूरिस्ट का, इंसानों का, तो उसको डिवाइड करना, बांटना बहुत ज़रूरी है। तो धीरे धीरे जब ये एरिया भी डेवलप होगा तो टूरिज्म की गतिविधियाँ यहाँ बढ़ेगी और लोकल लोगों को ऑफ कोर्स फ़ायदा पहुँचेगा। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.